Hello students, good evening. YouTube channel India old age में आपका फिर से स्वागत है। आज हम पढ़ते हैं कदंब राजवंश का इतिहास। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने पढ़ा था द्वार समुद्र के होयसल वंश के बारे में, उससे पहले हमने पढ़ा था देवगिरी के यादवों के बारे में, और सबसे पहले हमने पढ़ा था दक्षिणापथ के लघु राजवंशों के बारे में। एक जगह पे हमने पढ़ा था, अब हम उन्हीं का ही अलग अलग आपको वीडियो दिखा रहे हैं। तो चलिए पढ़ते हैं कदंब राजवंश का इतिहास। कदंब राजवंश का उत्कर्ष चौथी शताब्दी ईस्वी के मध्य से दक्षिणापथ के दक्षिण पश्चिम में हुआ। इस समय समुद्रगुप्त के दक्षिणापथ-अभियान के परिणामस्वरूप कांची के पल्लवों की शक्ति कमजोर हो चुकी थी। कदम लोग मानव्यगोत्रीय ब्राह्मण थे जो अपने को हारीति-पुत्र कहते थे। उनका मुख्य कार्य वेदों का अध्ययन तथा वैदिक यज्ञों का अनुष्ठान करना था। पहले वे पल्लवों की अधीनता स्वीकार करते थे। इस वंश के मयूरशर्मन ने पल्लवों के विरुद्ध विद्रोह किया तथा अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। वह कदंब वंश का संस्थापक था। ठीक है, तो कदंब वंश का संस्थापक कौन था? मयूरशर्मन। ठीक है, मयूरशर्मन ने पल्लवों के सीमांत अधिकारियों को परास्त कर श्री पर्वत के आसपास के घने वनों पर अधिकार कर लिया। कालांतर में पल्लव राजाओं ने उससे मैत्री संबंध स्थापित किया तथा उसे स्वतंत्र शासक स्वीकार कर लिया तथा पश्चिमी समुद्र एवं प्रेहरा तुंगभद्रा अथवा मलप्रभ नदी के बीच के भूभाग पर उसका प्रभुत्व मान लिया। बाद की कथाओं में मयूरशर्मन को अठारह अश्वमेध यज्ञों का अनुष्ठान करने वाला कहा गया है। बनवासी अर्थात वजयंती इसकी मुख्य राजधानी तथा पालासी का उपराजधानी थी। मयूरशर्मन ने लगभग 345 ईस्वी से 360 ईस्वी तक शासन किया। कदम्ब वंशी शासकों की वंशावली हमें एकमात्र तालगुंड स्तंभ लेख से पता चलती है। मयूरशर्मन के काल बाद का कुत्सवर्मन इस कुल का सर्वाधिक शक्तिशाली राजा हुआ। उसके पूर्व तीन राजाओं के नाम हमें पता चलते हैं, कंगन, कंगवर्मन, भागीरथ तथा रघु। उन्होंने 425 ईस्वी तक शासन किया, परंतु उनके शासनकाल की प्रमुख घटनाओं के विषय में हमें बहुत कम जानकारी मिलती है। कंगवर्मन के विषय में यह बताया गया है कि उसने बासिम शाखा के वाकाटक नरेश विंध्यसेन के कुंतल राज्य पर आक्रमण का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। भागीरथ, जो तीन सौ पचासी से 410 ईस्वी में शासक था, के काल में ही गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने कालिदास के नेतृत्व में अपना दूत मंडल कुंतल नरेश के दरबार में भेजा था। भागीरथ के बड़े पुत्र रघु को अनेक शत्रुओं का विजेता कहा गया है। उसके शासन के अंत में उसका छोटा भाई काकुत्सवर्मन 425 ईस्वी में राजा बना। तालगुंड प्रशस्ति में काकुत्सवर्मन की शक्ति की बड़ी प्रशंसा की गई है। उसका शासनकाल अत्यंत समृद्धिशाली था तथा उसने अपनी कन्याओं का विवाह वाकाटक तथा गुप्त राजवंशों में किया था। उसने तालगुंड में एक विशाल तालाब बनवाया अर्थात खुदवाया था। काकुत्सवर्मन ने 450 ईस्वी तक शासन किया था। काकुत्सवर्मन का उत्तराधिकारी उसका पुत्र शांतिवर्मन जो 450 से 75 ईस्वी में था, उसे अत्यंत यशस्वी शासक बताया गया है, जो तीन ताज पट्टत्रय धारण करता था। उसके पुत्र मृगेश के एक लेख से पता चलता है कि उसने अपने शत्रुओं की लक्ष्मी को उनके महलों से बलपूर्वक खींच निकाला था। शांतिवर्मन के काल में कदम्ब राज्य को पल्लवों से खतरा बना हुआ था, अतः उसने अपने राज्य के दक्षिणी भाग को अपने छोटे भाई कृष्णवर्मन की अधीनता में कर दिया। यह स्पष्ट राज्य का विभाजन था। कृष्णवर्मन ने अश्वमेध यज्ञ किया, वह पल्लवों के साथ युद्ध में मार डाला गया। उसका पुत्र विष्णुवर्मा पल्लवों द्वारा अभिषिक्त किया गया। शांतिवर्मन के बाद उसका पुत्र मृगेश वर्मन जो 470 से 488 ईस्वी में शासक बना, उसका बनवासी तथा पल्लासिका दोनों पर अधिकार था। गंग तथा पल्लव शासकों के विरुद्ध उसे सफलता प्राप्त हुई। वह अपनी विद्वता तथा बुद्धिमानी के लिए प्रसिद्ध था। वह एक कुशल सैनिक भी था, जिसे घोड़े तथा हाथियों की सवारी का बड़ा शौक था। उसने अपने पिता की स्मृति में पलासिका में एक जैन मंदिर का निर्माण करवाया था तथा उसे उदारतापूर्वक दान दिया था। मृगेश के बाद रवि वर्मा जो 500 से 538 ईस्वी में था, एक महत्वपूर्ण शासक हुआ। अलसी लेख से पता चलता है कि उसने विष्णुवर्धन तथा अन्य राजाओं को युद्ध में मार डाला एवं पलासिका से पल्लवों को निकालकर वहां अपना अधिकार जमा लिया। उसकी विजयों के फलस्वरूप समस्त प्राचीन कदम्ब राज्य पर उसका अधिकार पुनः स्थापित हो गया। रवि वर्मा का उत्तराधिकारी हरिवर्मा जो 538 से 550 ईस्वी में बना, वह शांत प्रकृति का शासक था। उसके राज्यकाल में 545 ईस्वी के लगभग चालुक्य नरेश पुलकेशिन प्रथम ने कदम्ब राज्य के उत्तरी भाग को जीत लिया तथा बादामी में अपनी राजधानी बनाई। कदम्बों में पारिवारिक कलह के कारण एकता नहीं थी। उनकी छोटी शाखा जिसकी स्थापना दक्षिण में कृष्णवर्मा प्रथम ने की थी, के कृष्णवर्मा द्वितीय 550 से छप्पन ईस्वी ने वैजयंती पर आक्रमण कर वहां अपना अधिकार कर लिया और इस प्रकार बड़ी शाखा के अंतिम शासक हरिवर्मा का अंत हुआ।
कृष्णवर्मा द्वितीय अथवा उसके पुत्र अजवर्मा के समय में पुलकेशिन प्रथम के पुत्र कीर्तिवर्मा ने बनवासी को अंतिम रूप से जीतकर अपने राज्य में मिला लिया। इस प्रकार कदम राज्य की स्वाधीनता का अंत हुआ। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने दक्षिणापथ के लघु राज्य के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से आपको और भी नए नए वीडियो हमारे YouTube channel India old age पे मिलेंगे। तो बने रहें YouTube channel India old age पे।